Hello everyone, आप सभी का स्वागत है Commerce Spotlight में मैं आयूशी आज आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत important वीडियो उन सभी aspirants के लिए जो देना चाहते हैं इस बार December 2023 का UGCNet examination अगर आप कर रहे हैं तयारी 2024 में UGCNet examination देने की और चाहते हैं Assistant Professor बनना अच्छी University से Institute से PhD करना तो आप सभी के लिए UGCNet examination को qualify करना सबसे जादा महत्कून हो जाता है क्योंकि अगर आप Assistant Professor बनेंगे तो minimum eligibility net examination है और अगर आप चाहते हैं PhD करना तो अगर आपको चाहिए JRF या PhD Entrance के लिए तो भी आपके लिए इस examination को qualify करना बहुत जादा जरूरी हो जाता है और अगर आप चाहते हैं कि UGC से आपको stipend मिले for your PhD तो आपके लिए JRF को clear करना बहुत जादा जरूरी हो जाता है तो ये examination जो है ये examination national level examination है जिसमें जो result जाता है net के लिए वो 6% और उन top 6% का भी 6% result जाता है for JRF तो competition बहुत हाई है competitive examination है जो भी बच्चे appear करेंगे उनमें से 6% ही है जिनको net मिल पाएगा और 1% है जिनको JRF मिल पाएगा तो क्या इस examination के लिए कुछ खास त्यारी हमें करनी होती है तो answer है बिलकुल yes क्योंकि ये competitive examination है तो आप ये नहीं सोच सकते कि जो हम पढ़ रहे हैं उसको पढ़के हमारा selection हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे best of the best को select किया जाता है आप कितना अच्छा कर रहे हैं वो matter नहीं करता आप कितनों से अच्छा कर रहे हैं वो यहाँ पे बिलकुल matter करता है तो ये सारी चीजों को ध्यान में रखना है और फिर अपनी तयारी को start करना है मैं अपने experience से कुछ बाते हैं जो आपको बताना चाहती हूँ और आप अगर उन चीजों का ध्यान रखोगे तो बिलकुल आप इस examination को qualify कर लोगे और जो आपका सपना है असिस्टन प्रोफेसर बनना एक बहुत अच्छी इंडिवरस्टी से IIT से IIM से PhD करना वो आप बिलकुल अपना सपना साकार कर सकते हो और 2025 में अपने सपने की तरफ बढ़ सकते हो बहुत सारी vacances हैं जो असिस्टन प्रोफेसर examination के लिए आ रही है upcoming year में आने वाली है और बिलकुल इस बार PhD को जो है उसके लिए एक entrance test common entrance test रखा गया जो net examination ही होने वाला है जिसमें third category PhD entrance के लिए रखी गई है तो अगर आपको PhD में भी admission लेना है तो भी examination बहुत जाता important है तो कैसे क्या चीजों का ध्यान रखा जाए कि इस examination को हम qualify कर लें वो आज की video में हम discuss करते हुए चलने वाले है तो जो भी for the very first time इस channel से जुड़ा है तो आप सभी का स्वागत है मेरा नाम Ayushi है आपके लिए paper 1 and paper 2 commerce की classes provide करती हूँ आप मुझे regularly follow कर सकते हैं 5 p.m पे मेरी commerce की classes रहती है and paper 1 की classes भी early morning time पे मैं आपके लिए लेके आती हूँ तो आप सभी को करना क्या है इस video को फड़ा फट से share कर देना है and हमारा जो channel है commerce spotlight इसको कर लेना है subscribe क्योंकि आपके लिए कैसे आपको तयारी करनी है किस तरीके से तयारी करनी है वो सारी चीज़ें आपको बताती हूँ and हम बिल्कुल content focused चीज़ें हैं जो लेके चलते हैं बिल्कुल भी आलतो फालतो भी बाते नहीं सीधा to the point पढ़ाई पर focus करते हैं बट ये चीज़ें भी हमें पता होना जरूरी है तो इन special videos के माध्यम से इस तरीके से भी मैं आपकी help करने की कोशिश करती हूँ क्योंकि जब competitive examination की बात आती है तो आप कितना पढ़ रहे हैं वो तो important है पर आपको एक correct guidance भी मिलना बहुत जादा जरूरी है तो उसी correct guidance देने के लिए अपने experience है और जो मैं आसपास जो भी मेरे साथ हमारे जो discourse में लोग है उन सभी के साथ से जो सीखती हूँ वो चीज़ें आपको बताने की कोशिश करती हूँ so that आप वो गलती ना करें या आप जो अच्छी चीज़े हैं उनको adopt करके अपना selection है जो ले सके ठीक है तो ये सारी चीज़ें जो रहती है अगर आप लोग jrf.da application से जुड़ना चाहते हैं तो बिल्कु डाउनलोड कर लिजे क्योंकि हापे आपको बिल्कुल free of cost बहुत सारा content मिल जाता है youtube classes के pdf, moktes, ये सारी चीज़े आपको मिलती है अगर आप enrollment लेना चाहते है paid batches में तो बिल्कुल paid batches भी आपको provide किये जाते हैं ये सभी features के साथ and yes 8th of July से यानि कि कल से जो हमारी regular classes है वो start हो रही है paid batches में paper 1 and paper 2 के लिए तो paper 2 मेरा comments है तो मैं आपके लिए comments की classes लेने वाली हूँ ठीक है और सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाती है 8th of July से हमारी classes start हो जाएंगी paper 1, paper 2 जैसे भी आपको लेना होता है वैसे आपको classes मिल जाती है तो चलिए अब गुद्धे पर आते हैं बात करते हैं कि हमें किस तरीके से तयारी जो है वो करनी चाहिए और क्या क्या चीज़ें हैं जो हमें ध्यान में रखनी चाहिए क्योंकि यह जो examination है यह एक मन्थ, दो मन्थ और तीन मन्थ की तयारी से नहीं होता इसमें आपको क्या करना है आप अगर December के लिए focus कर रहे हैं इसमें आपको 5-6 महीने जो है वो देने है so that अगर आप 8 से तयारी करें और वो 5-6 महीने की जर्नी जो आपकी होगी जिसमें आप अपना 11th क्लास से लेके Masters तक का पूरा syllabus है जिसको device करेंगे, cover करेंगे तो वो चीज के लिए एक journey है जो आपको तै करनी है ऐसा नहीं है कि ये examination में आप 1-2 महीना पढ़ा और हो जाएगा मैं ये नहीं बोलती कि नहीं होता ये video उनके लिए है जो अभी से तयारी करना, start करना चाहते है उनका education से थोड़ा gap हो चुका है या वो अभी अपने master's में एंटर किये है और उनका dream है assistant professor बनना और अपना research करना तो उसके लिए आप इस examination के लिए search करते हो और आपको पता लगता है कि हाँ, UGC net examination है जो आपके सपने को पूरा करवा सकता है तो अब हमें ये journey जो लेके चलनी है ये 5-6 महीने की journey होगी क्योंकि मैंने जैसा कि starting में बताया आप कितना अच्छा कर रहे हो, वो matter नहीं करता आप कितनों से अच्छा कर रहे हो, वो matter करता है best of the best को यहाँ पर select किया जाता है तो it is a journey of 5-6 months जो आपको तै करनी होगी और क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है पहली चीज़ आपको जो ध्यान में रखनी है वो है इस examination की demand क्या है आप इस examination के लिए तयारी कर रहे हो तो आपको क्या चीज़ पढ़नी होगी अब इस examination से आप बनोगे assistant professor आप बनोगे research scholar आप PhD में admission लोगे आप research और teaching के अरीना में जा रहे हो तो किस तरीके से एक researcher का mindset होना चाहिए किस तरीके से एक professor का mindset होना चाहिए वो चीज़ें आपको सिखाना इस examination का main उदेश्य रहता है और इस examination में ऐसा नहीं है कि आप कोई एक field में specialization कर रहे हो इस examination को crack करने के बाद जब आ PhD करोगे जब आ प्रोफेसर बनोगे तो आप एक field के expert कहलाओगे पर अभी इस point of time पे आपने जो अपनी 11th class से लेके master's तक पढ़ा है वो complete knowledge आपके पास होनी चाहिए तो अगर मुझे यहाँ पे complete knowledge चाहिए तो मैं यह नहीं बोल सकती कि मुझे एक ही चीज में specialization करनी होगी No, specialization is not required तो एक चीज जो आपको समझनी पड़ेगी वो क्या है कि आपको thorough knowledge इस examination के बारे में होनी चाहिए और अगर इस examination के लिए thorough knowledge चाहिए तो उसमें बहुत जादा लगेगा आपको resources एकठे करने होंगे और जो paper one है वो journal paper है जहाँ पे आपका teaching aptitude, research aptitude, reading comprehension D.I.E. maths, logical reasoning, ICT people development environment, higher education यह diversified units जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलती है जो एक person को complete बनाती है कि उसको हर तरीके की knowledge है जो होनी चाहिए अपने environment से related, higher education से related technology से related, maths related, analytical things ठीके, और aptitude related सारी चीज़ें का ज्यान हो तो उसके लिए आपको चाहिए होता है एक comprehensive view एक large view जो आपको help करे हर चीज़ को समझने के लिए और उसी के लिए सबसे पहली चीज़ और सबसे important चीज़ जो आपको इस journey में ध्यान रखनी है that is what kind of questions are asked what type of topics are asked तो जो चीज़े आपसे पूछी जा रही है उनके बारे में आपको aware होना पड़ेगा क्या आपसे direct questions पूछे जाते हैं क्या आपसे understanding based question पूछे जाते हैं क्या आपसे analytical question पूछे जाते हैं या आपसे higher order thinking skills पूछे जाते हैं वो type of questions को आपको समझ के ही अपनी त्यारी को start करना है और ये जो त्यारी है ये 5 से 6 महीने की है as I mentioned तो यहाँ पे आपको results एक महीने में मिलेंगे ऐसा नहीं होगा आप कोई चीज़ पढ़ रहोंगे जर्नल पेपर तो मैंने बताया पेपर 2 जो है आपका जैसे मेरा पेपर 2 commerce है तो commerce में भी 10 unit हैं बाकि जितने भी 83 subjects में NTA conduct करवाता है ये examination तो उसके जो 83 के 83 subjects हैं उन में सभी पेपर 2 में अपने अपने 10-10 units होती हैं और वो 10 unit comprise करती है 40 से 45 आपके पेपर 2 के subjects जो आप अपनी 11 मीं से लेके master सक cover करते हो तो उन सभी की knowledge आपके पास होनी चाहिए आप accounts में अच्छा कर रहे हैं finance में अच्छा कर रहे हैं taxation में अच्छा कर रहे हैं matter नहीं करता आपको सभी में अच्छा होना पड़ेगा अच्छा in the sense की proper knowledge आपके पास होनी चाहिए so that आप इस examination को prepare कर सके इस examination के लिए eligible हो सके तो इसके लिए क्या चाहिए इसके लिए चाहिए थोड़ो knowledge और वो थोड़ो knowledge आपको कहां से मिलेगी आपको मिलेगी previous year question से और आपके syllabus से आपका जो syllabus mentioned है उसको one by one एक एक लाइन एक एक पॉइंट अच्छे से आपको clear होना चीए कि ये word का meaning क्या है और फिर आप देखो कि previous year's में किस तरीके से questions पूछे गए है आपने अभी अच्छे से त्यारी नहीं की है start still आपको सबसे पहले demand समझनी पड़ेगी कि क्यूं इस examination को conduct करवाया जा रहा है मेरे research scholar और मेरे professor बनने के लिए तो वो demand आपको कैसे पता लगेगी वो demand आपको पता लगेगी किस type के questions, किस तरीके के questions आप से पूछे जाते हैं तो one of the most important thing is to clear your PYQs and syllabus दूसरी चीज यहाँ पर important आती है वो आती है, कि यह मत सोचना कि मुझे जो results हैं वो एक महिने में मिल जाएंगे आपको बहुत लोग मिलेंगे जो बोलेंगे मैंने तो एक महिने में निकाल दिया मैंने तो दो महिने में निकाल दिया और आपको वो यह निए बताएंगे कि हाँ सिरफ UGC Net का pattern समझने के लिए मैंने वो 1-2-3 महीने लगाए मैंने तयारी तो बहुत time से कर रखी थी मैं UPSC की तयारी कर रहा था मैं banking की तयारी कर रहा था मैं बहुत सारे other examinations की तयारी कर रही थी मैंने commerce से हूँ मैं मैंने बहुत सारे मैंने CA की तयारी की हुई है तो वो जो उनका knowledge cops इतना already बना हुआ है वो उनको health किया एक से दो महीना सिरफ UGC Net में देके उन्होंने selection लिया तो यह चीज आपको make sure करनी है कि आपका जो previous knowledge है उसका level क्या है अगर आपका previous knowledge बहुत बढ़िया है बहुत अच्छा है तो आपको previous year question or syllabus देखते ही पता लगेगा कि क्या चीज है मेरी हुई हुई है और किन चीजों पर मुझे काम करना है तो वही से आप segregate करना start करोगे कितना effort आपको लगाने की ज़रुरत है और कितना effort आपने लगा रखा है फिर उसके बाद यहाँ पर क्या करना है next चीज जो हमारे पास होती है हमें ऐसा लगता है कि ये जर्णी तो बहुत smooth होने वाली है मैं हम आप classes लोगे हम classes देखने है काम खतम ऐसा नहीं है मैं एक class ले रही हूँ तो मैं उसके लिए एक से डेड़ घंटा पढ़के आ रही हूँ महनत करके आ रही हूँ और मैंने ये examination निकाला है फिर उसके बाद आपको पढ़ा रही हूँ तो आप अगर first time पढ़ रहे हो तो ये मत सोचो कि this journey will going to be very very easy मुझे तो एक दम से सारी चीज़े समझ आ जाएंगी आपको एक दो महीना लगेगा जब आप त्यारी कर रहे होंगे आपको चीज़े समझने भी होंगी और और चीज़ों को भी साथ साथ टेकल करना पड़ेगा कैसे MCQs को practice करना है कैसे test series लगानी है कैसे notes बनाने है कैसे उनको revise करना है तो results आपको एक दम से नहीं मिलने वाले है results आपको एक दो महीने के बाद दिखने start होंगे और ये जो है एक long journey रहेगी तो आपको अपने आपको convince करना पड़ेगा कि this journey is not going to be very very easy challenges आएंगे but उनको accept करके आगे बढ़ना पड़ेगा तो आप इस examination के लिए तयार हो अगर आप challenges लेने के लिए ही तयार नहीं हो अगर आपको लगता है कि मुझे तो demotivation हो जाता है थोड़ी सी चीच से तो ये examination आपके लिए नहीं है क्योंकि ये competitive examination as I told सिरफ 6% result जाता है नेट के लिए और 1% जाएगा ज्यार एफ का तो जो वो 1% में आना चाहते हैं उनको 99% बच्चों को पीछे छोड़ना है और उसमें आपको बिल्कुल stress भी है जो feel होगा और ये जो stress है ये आपकी productivity जो है उसको improve करना चाहिए अगर ये stress अच्छा है तो दो तरीके के stress पढ़ते हैं stress management में HRM में अगर आपने पढ़ा हो stress और distress तो ये जो stress है वो अच्छा stress है जो आपको help करेगा आपके productivity को increase करने में आप और जादा अच्छे से पढ़ोगे और जादा इंडेक्ट पढ़ोगे तो वो चीज आपको यहाँ पे समझनी पढ़ेगी stress को manage करना पढ़ेगा and then अपनी तयारी है daily basis पे करनी पढ़ेगी ये चीज आपके लिए बहुत जादा जरूरी है और यही एक रामबान है किसी भी competitive examination जो है उसको अच्छे से tackle करने का क्योंकि ये अपने आपको best बनाने की एक journey है personality development की एक journey है जो आपको बहुत easily नहीं but yes hard work से consistency से बिल्कुल देखने को मिलेगी अगर आप ये चीज एक्सेप्ट कर लेंगे कि हाँ challenges आएंगे तो आप के अंदर वो resilience है जो बिल्ड होगा और resilience बिल्ड होगा तो आप motivate होंगे खुद बखुद कि हाँ मुझे ये काम करना है और वो zeal आपके अंदर होगी तो आप वो काम को बहुत अच्छे से कर पाएंगे और फिर इसके बाद यहां पे जब हम बात करते हैं कि हमें पढ़ाई करने start कर देनी है तो as I mentioned in first point आपको सबसे पहले syllabus और PYQs को study करना है before studying the subject actually आप पढ़ गए हो YouTube पे आपने वीडियो देखिए आपको समझा आपको लगा ये examination तो बहुत easy है पर सबसे पहले syllabus और PYQ को देखो जब मैंने अपनी त्यारी स्टार्ट की थी मेरे लिए एक बहुत अच्छा point क्या रहा था जब मुझे ये clarity मिल गई कि मुझे इस examination को clear करना है और उसी के बाद अपना जो भी है मिरको अपना dream follow करना है UGC net is not the ultimate goal ये एक first step है तो अब इस examination को clear करना है first thing I did was मैंने एक mock test लगाया था और वो mock test क्या था previous year किसी भी site पर जाओ previous year UGC net examination मैंने 2020 में ये decision बना लिया था तो मैंने 2018 वाला paper था I think मुझे जो मिला था वो मैंने attempt किया और जब मैंने वो attempt किया तो मेरे 100 question यानि कि 200 number में से मेरे कितने number आए 94 marks मेरे सिरफ 94 marks आये थे बहुत दूर थी मैं अपने target से but मुझे तब बहुत अच्छे से clarity मिल गई थी कि कौन से topics मेरे को आते हैं अच्छे से आते हैं और किन topics पे मुझे काम करने की जरूरत है even 2020 में जब COVID period था first half के बाद यानि कि June July में मैंने क्या किया था मैंने तयारी करना भी start कर दिया था pre platforms पे जाके बस classes लेना start कर दिया कुछ not making तब नहीं की क्योंकि तब तो मैं अपनी graduation में ही थी 2020 March में graduation होई है COVID period था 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 September तक चला था session तो इसलिए वहाँ पे मैंने just देखना start किया कि actually होता क्या है कैसे questions आते हैं कैसे teacher एक question को समझा रहा है और उससे पहले मेरे को ये clear हो गए था 94 marks अगर मेरे आ रहे हैं out of 200 in paper 2 तो मैं जो 5th semester पे हूँ अपने जब मैं अपने 5th semester में थी graduation के तो मुझे ये चीज clear हो थी कि हाँ भई ये चीज तो मेरे बसकी है मतलब ये चीज मैं बिल्कुल कर सकती हूँ क्योंकि अगर मैं इस point of time पे जब मैंने आधा सले बस पड़ा है अपना पूरा complete जर्नी का 94 marks आ रहे हैं और मैं आगे इस में से और improve कर सकती हूँ cut off मुझे clear थी कि हाँ लगबग कितनी जाती है 65, 67, 68 इस तरीके से cut off जाती है तो मैं बिल्कुल जो है इस target को achieve कर सकती हूँ ये चीज आपके mind में जब clear होगी जब आप ये चीज से बिल्कुल संतुष्ट हो जाएंगे कि हाँ ये चीज मेरे सामने है आपके clear picture आपके सामने होगी तब आप बिल्कुल ready है किसी भी competitive examination की तयारी के लिए और एक और चीज में आपको यहाँ पर बोलना चाहूँगी कि आपको एकदम से result oriented नहीं बनना है आपको focus करना है अपनी गलतियों को सुधारने में और जो आपके पास नहीं है उस चीज को समझने में यानि कि syllabus अच्छे से cover करो पढ़ो कुछ गलतियां और उनको improve करो फिर उसके बाद आप result को expect करो अगर आप starting में ही सोच रहो कि एक महिना पढ़के आप UGC Net निकाल लोगे तो ऐसा नहीं होता है क्योंकि foundation बनाने में ही इतना समय तो लगता है हाँ अगर आप बहुत अच्छे तरीके से कोई अच्छे लेवल के तियारी कर चुके हो है ना बहुत अच्छे तरीके से आपके पास content तयार है तो आप एक-दो महिने UGC Net को समझ के बिल्कुल clear कर सकते हो बट आपको ये समझना पड़ेगा कि आपने actual में कितनी तयारी कर रखी है उसके according ये चीज़ें चलेंगी और जो एक बच्चा जो अभी post graduation में एंटर किया है उसके लिए ये 5-6 महिने की जरनी बहुत जादा crucial होती है और बहुत जादा जरूरी भी होती है तो मैंने अपने time में यही चीज़े phone लो की और यही चीज़ों पर focus करते हुए अपनी तयारी start की and जब आप अपनी तयारी start कर देते हो starting phase में आपके पास बहुत सारा time होता है ठीक है, starting time आपके पास बहुत सारा है जहाँ पर आपके पास classes है जो limited होती है ठीक है, limited syllabus जो है आपका वो अभी start हुआ है तो classes limited है revision बहुत कम है आपके पास revision limited है ठीक है, इस point of time पे आपको सबसे ज़ादा जो focus करना होता है classes cover करके note making पे और note making किस तरीके से सबसे best होती है जब तक आप कोई teacher आपको बढ़ा रहा है आप कहीं से पढ़ रहे हो self study कर रहे हो जब तक आप अपने note making नहीं करोगे तक तक आपके लिए चीज़े ज़्यादा fruitful नहीं रहेंगे अब एक चीज़ होती है note making एक चीज़ होती है note taking note taking क्या होता है note taking होता है pdf जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ उसकी pdf आपको दे रही हूँ that is note taking मैं आपको पढ़ा रही हूँ अपने notes दे रही हूँ, that is note taking उन notes से जब आप अपने खुद के notes बनाओगे, short notes, compile करोगे अपनी कोई भी चीज जो आपके साथ कभी हुई है, कोई year मान लो तो आप उसको याद रखना चाहते हो, तो आपके life में कुछ उस year में जो हुआ है, उससे आप relate कर सकते हो, आप कोई चीज को यहाँ पे learn करना चाहते हो, किसी ना किसी ऐसे incident से relate करो, जो आपके साथ हुआ है, जिससे retention और अच्छी होती है, और जो static portion होता है हमारा, वो चीज में यह चीज बहुत help करते हैं, जब आप relate करते हैं, तो note making is very very important, और starting के एक दो तीन महीने में, जितना जादा note making आप करते हो, उतना ही आपके लिए fruitful रहता है, क्योंकि revision के लिए कम है, mock test का overload नहीं होता, mock test बिल्कुल आपको एक महीने में, एक या दो लगाने होते हैं, starting के एक-दो महीने में, तो यहाँ पर ना तो mock test के इतनी ज़्यादा tension, ना आपके पास बहुत सारी चीज़े revise करने के लिए हैं, कम चीज़े revise करने के हैं, कि आप अच्छे तरीके से अपनी तयारी कर सकते हैं, इससे ज़्यादा समय आपका नहीं लूँगी, यह जो सारी चीज़ें आपको बताई हैं, इनका जरूर आपको ध्यान रखना है, और आपको बहुत सारी चीज़ें हैं, जो सारी जगा मिलेंगी, बट आपके लिए सबसे ज़ादा जरूरी क्या है, कि आप एक अच्छे स्टूरेंट बने, और अच्छा स्टूरेंट बनने का मतलब क्या है, कि आप eager है to learn something, जो आपको पढ़ाया जा रहा है, और उसको learn करना सिरफ यह नहीं है, कि सिरफ class लेली सुन लिया, नहीं, learn करना मतलब अच्छे से समझना, और अपनी permanent memory में डाल लेना, अगर आप इस चीज़ के लिए तयार हैं, तो आप इस UGC net examination के लिए तयार हैं, और आप एक अच्छे assistant professor, associate professor and then professor और lecturer बनने के लिए बिलकुल तयार हैं, क्योंकि आप वो चीज़ों को learn करना समझना सीख चुके हैं, and साथी साथ आप एक research scholar बनने के लिए भी तयार हैं, क्योंकि एक research scholar जब बनना है, आपको एक point पे, चीज़ पे, बहुत छोटे से topic पे, आपको अपने life के 4-5-6 साल लगाने होते हैं, उसको अच्छे से study करने में बट ये examination है, जो comprehensive ability आपको check करता है, overall knowledge आपकी check करता है तो सबसे पहले check करो कि कि आप चीज़े पूछी जारी है, और कहां से चीज़े पूछी जारी है और फिर उनको learn करने की habit आपके अंदर हो जाने चाहिए, कि yes, जो भी मेरे पास challenges आएंगे, उन challenges को मैं face करके, उनको पूरा अच्छे से जो है अपने syllabus को cover करना है और अपने जो challenges आएंगे, उनको बिल्कुल अपने रास्ते से हटाते जाना है, उन hurdles को कम करते जाना है All the very best, आपके लिए daily जो है 5 बजे classes हो रही है, तो daily classes join करिए, कल भी आपके लिए June 2024 का जो paper है, वो solve करवाने वाली हूँ और इस week में और जो previous week हमारा था, उसमें मैंने यही चीज़े की है, और आपके लिए Thursday को एक बहुत बहुत बहुतरिन surprise है, जो मैं लेके आ रही हूँ, जो आपकी तयारी को एक और level अप लेके चला जाएगा, और जो भी UGC Net की तयारी कर रहे हैं for June और for December, आप सभी के बहुत amazing तरीके से, जो और से तयारी हो रही है, and yes, आठ तारिक से, यानि कि कल से, बिल्कुल courses आपके start हो रहे हैं, अगर आपको लगता है कि आप मेरे साथ जुड़के, यह journey अपनी तया करना चाहते हैं, और मैं आपको, जो आपका मुकाम है वहां तक हो जाने में help कर सकती हैं, ठीक है, चैनल को, and साथी साथ, जैरफड एप्लिकेशन के माधन से, enrollment भी ले सकते हैं, paid batches में, मैं आपको यह security दे सकती हूँ, कि आप चितनी महनत करोगे, उससे double महनत मैं करूंगी, और हम यह चीज को make sure करेंगे, कि जो हम पढ़ रहे हैं, वो बहुत अच्छा, precise way मे and with the help of PYQs, MCQs, बहुत सारी और नई चीजें और अच्छे techniques के थूँ, आपको पढ़ाया जाए, so that retention आपका हो, और जो भी आपके doubts हो, वो भी बिल्कुल clear होते हैं, हर तीसरे या चोथे दिन आपका doubt clearing session रहेगा, जिसमें जो हमने पढ़ा है, वो अच्छे से हम, solve भी करें और आप लोगों को बिल्कुल study planner दिया जाएगा, so that आप उस plan के according, अच्छे से पढ़ते रहोगे, and अपना जो target है, उसको achieve करोगे, हर 14th day में counselling session, कोई भी आपके doubts होते हैं, कुछ भी आपने पूछना है, regarding your examination pattern, कुछ भी चीज़ हैं, जो भी आपके मन में आते हैं, doubts, वो counselling session बिल्कुल आपके लिए होता है, and बिल्कुल personal support आपको मिलेगा, आप call कर सकते हो, and paper 1 plus commerce का, जो batch है, वो आपको मिलने वाला है, and complete live batch आपके लिए लाया जा रहा है, updated slavers के साथ, और बिल्कुल एक ultimate content जो होता है, बहुत amazing pdf, बहुत जोरों शोरों से, आपके लिए तया paper, जहां पर हम June 2014 के paper को solve कर रहे हैं, thank you so much, मिलते हैं आप से next session में, bye bye, take care.